जय हिंद एवरीवन। तो इस सीरीज में हम दूसरी सीरीज के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पे देख सकते हो आप, आपके पास एक कॉम्बिनेशन दिया गया है जिसमें R1 resistance और R2 resistance series में कंबाइंड है। उसके अक्रॉस एक हमने पोटेंशियल ड्रॉप लगा रखा है। तो आपसे इस क्वेश्चन में पूछा क्या जा सकता है कि दोनों के क्रॉस सेपरेटली आप पोटेंशियल ड्रॉप बताओ। तो आप कैलकुलेशन करने जाओगे, कहीं ना कहीं आप दो मिनट से ज़्यादा टाइम जरूर कंज्यूम करने वाले हो। बट इसका शॉर्ट ट्रिक क्या है भाई कि अगर V1 आपको पता लगाना है तो नेट पोटेंशियल क्या है आपके पास, V है, और जिस रेजिस्टेंस में लगाना है वो अपॉन नेट रेजिस्टेंस फिर से आपको ऐड कर देना है। ये क्या हो जाएगा आपका V1 across R1। Okay, अगर आपसे V2 across R2 पूछा जाए तो क्या होगा, अभी कमेंट करिए।